घर बैठे अर्निंग करना या फिर कहीं से भी अर्निंग करना किसको पसंद नहीं है गाइस, क्योंकि आजकल ऑनलाइन मार्केटिंग या फिर ऑनलाइन डिजिटल मार्केटिंग की मदद से काफ़ी लोग अर्न कर रहे हैं, जिससे काफ़ी लोग मोटिवेट होते हैं और काफ़ी स्टूडेंट या फिर जिनकी ऑलरेडी एक फैमिली है वो लोग सोचते हैं कि मैं भी ऑनलाइन मार्केटिंग करूं, ऑनलाइन अर्निंग कैसे करूं एंड या फिर मैं जॉब ही करूं, because आपके पास दो ही ऑप्शन है, या तो आप जॉब कर सकते हो या फिर ऑनलाइन अर्निंग। अब गाइस ऑनलाइन अर्निंग के कई तरीके हैं, जिसमें से एक है affiliate marketing और ऑनलाइन मार्केटिंग, जिसके बारे में आज बात करूंगा कि कौन सा आपके लिए बेटर रहेगा, किसमें आपको जाना चाहिए एज अ स्टूडेंट या फिर अगर आपकी ऑलरेडी फैमिली है तो। आज का ये जो वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अभी affiliate marketing स्टार्ट किया है, देखना इस वीडियो आखिर तक, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को इस टाइप के कंटेंट के लिए। मेरा नाम है यश पांडे, आप लोग देख रहे हैं affiliate master. Let's get started, come up. तो गाइस इस वीडियो को सिंपल रखते हुए मैं बात करूंगा कुछ अच्छी चीज़ों के बारे में पर्टिकुलर जॉब या affiliate marketing की, और कुछ बुरी चीज़ों के बारे में जॉब एंड affiliate marketing की। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जॉब के बारे में कुछ अच्छी बातें। तो जॉब अगर आप करोगे तो आपकी एक सिक्योर इनकम होगी, एक सिक्योर सैलरी होगी कि महीने में आपको इतने अमाउंट मिलना ही मिलना है। आप जो काम करोगे उस कंपनी के लिए इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में, तो गाइस आपको एक सैलरी मिलेगी जिससे आप अपने घर के खर्चे कर सकते हो या प्लानिंग कर सकते हो फ्यूचर की। एंड गाइस जॉब में एक ये सिक्योरिटी रहती है कि आपको जो महीने का इनकम है वो फिक्स रहता है कि इतना आपको मिलना ही मिलना है इस महीने। एंड गाइस जो दूसरी अच्छी बात होती है जॉब की वो ये होती है कि आपको एक बढ़िया एनवायरनमेंट मिलता है, सोशल एनवायरनमेंट मिलता है, जिसमें आप अलग अलग लोगों से मिलते हो, जिससे आपका कम्युनिकेशन स्किल्स बढ़ती हैं और आप जो मार्केट में चल रहा है उसके बारे में सीखते हो। तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स और आपका पर्सनल डेवलपमेंट होता है with the help of job. और तीसरा जो अच्छी बात होती है जॉब की वो ये होती है कि जब भी आप किसी भी इंडस्ट्री में जाते हो, अलग अलग इंडस्ट्रीज में जाके आप अलग अलग लोगों से अलग अलग चीज़ें सीख सकते हो। फॉर एग्जांपल आप अभी एक डिजिटल मार्केटिंग की एजेंसी में हो, then guys आप एक किसी इंस्टीट्यूट में जा सकते हो जिसमें उनके लिए मार्केटिंग कर सकते हो, या फिर किसी प्रोडक्ट की कंपनी में जा सकते हो, जैसे कि अमेजॉन पे जो प्रोडक्ट्स बेचते हैं उनके लिए आप काम कर सकते हो। तो अलग अलग फील्ड में आपको एक्सपीरियंस होता है जो कि आपको आगे हेल्प करता है ग्रो करने में और आपकी सैलरी बढ़ाने में। तो ये तो होते हैं कुछ अच्छी चीज़ें जॉब की। अब गाइस बात करें कॉन्स की कि क्या क्या खराब चीज़ें होती हैं जॉब में। तो जॉब में एक तो आपको फ्रस्ट्रेशन होती है, स्ट्रेस होता है, कोई ना कोई आपके ऊपर बर्डन डाले रहेगा कि आपको एक पर्टिकुलर टारगेट को अचीव करना है उनके लिए, और आपको वो कभी भी उस जॉब से फायर कर सकते हैं, जैसा कि अभी कोरोना वायरस के टाइम हुआ। काफ़ी लोगों ने अपनी जॉब खोई because उनके पास एम्प्लॉयमेंट रखने के रुपए ही नहीं थे बिजनेस के पास, एंड उन्होंने अपने एम्प्लॉयमेंट को कम करना, जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको कम करना स्टार्ट कर दिया, जिससे काफ़ी लोग बेरोजगार हो गए और घर पे आ गए। एंड then यहीं पे स्टार्ट हुई डिजिटल मार्केटिंग की जर्नी, क्योंकि काफ़ी लोग यूट्यूब पे आए, सर्च किया कि कैसे ऑनलाइन इनकम करते हैं और डिजिटल मार्केटिंग के बारे में जाना और affiliate marketing में जाना। होपफुली आप में से भी कई लोग इसी कारण इस चैनल पे आए होंगे। नीचे कमेंट करके बताना अगर यही रीज़न है तो। तो गाइस ये काफ़ी ज़्यादा कॉन्स जो है काफ़ी ज़्यादा सीरियस हैं, because आपकी ये लाइफ को इम्पैक्ट कर सकते हैं। आप किसी के लिए इतना काम करो और उसके बाद वो कभी भी आपको फायर कर दे, काफ़ी गलत है। तो भाई ये मैं सबसे ज़्यादा बेकार मानता हूँ। और ऊपर से स्ट्रेस, वर्किंग स्ट्रेस, because आप किसी के लिए काम कर रहे हो तो वो आपको स्ट्रेस में ही रखेगा, वो आपको कुछ ना कुछ काम देता रहेगा या फिर कुछ ना कुछ टारगेट देता रहेगा जिसको आपको अचीव करना है किसी और के लिए, ना कि अपने लिए। आपको तो एक पर्टिकुलर सैलरी मिलेगी, बस आपका गोल होगा सिर्फ एक सैलरी। तो गाइस अब गाइस ये जब बात कर ली जॉब की, अब बात करते हैं affiliate marketing. Affiliate marketing में क्या क्या अच्छा है, तो एक तो आप घर से कर सकते हो या फिर कहीं से भी कर सकते हो, XYZ किसी भी प्लेस से। एंड सेकेंड is आपको इंटरनेट चाहिए, लैपटॉप चाहिए एंड that's it. बस इंटरनेट और लैपटॉप चाहिए, या फिर स्मार्टफोन से भी कर सकते हो, बट अगर एज अ प्रोफेशन चूज करोगे तो आपको लैपटॉप या पीसी जरूर चाहिए। एंड then guys आप affiliate marketing से पैसिव इनकम कर सकते हो, मतलब आपकी फिक्स सैलरी तो नहीं होगी बट एक पैसिवली अर्न कर पाओगे। आप 1 या 2 हफ्ते में ही उतना अर्न कर पाओगे जितना जॉब से 2-3 महीने में कर पाओगे। सो गाइस ये मेरे साथ ही हुआ था, मैंने पहले महीने अपने जॉब से ज़्यादा अर्न किया था। तो गाइस एक तो पैसिव इनकम है एंड then freedom, सबसे मेन चीज़ फ्रीडम। अब आपको लाइफ में सबसे ज़्यादा क्या चाहिए? फ्रीडम। I hope कि आप कहीं पे भी ट्रैवल कर सको, कोई आपका बॉस ना हो, कोई किसी को भी आपको आंसर ना करना हो, और यही फ्रीडम आपको देता है affiliate marketing. अब बुरी चीज़ के बारे में बात की जाए तो आप लेजी इंसान हो जाते हो अगर आप लगातार काम नहीं करते रहोगे और आपकी एक फिक्स इनकम, मतलब आप बढ़िया अर्न करने लगे, 1-1.5 लाख रुपए अर्न करने लगे स्टार्टिंग में ही, जैसे आपने स्टार्ट किया affiliate marketing 1-1.5 lakh earn करने लगे, तो हो सकता है वो सक्सेस आपके दिमाग में सवार हो जाए और आप लेजी इंसान बन जाओ, घर बैठे बस आलस में पड़े रहो और सोचो क्या करना है, थोड़ा बहुत कर लिया और छोड़ दिया। तो गाइस इससे क्या होगा, आगे जाके आपकी ग्रोथ को इम्पैक्ट पड़ेगा। तो आप थोड़ा जो जॉब वगैरह है वो नहीं कर पाओगे उसके बाद, अगर आप एक लेजी इंसान ऑलरेडी बन चुके हो तो। और वैसे भी करना भी नहीं है, क्योंकि अगर आपने एक बार affiliate marketing में स्टार्ट कर दिया, आपकी अच्छी खासी इनकम हो चुकी, कौन चाहता है जॉब करना? मुझे नहीं लगता आप लोगों में से सब लोग जॉब करना पसंद करते होंगे। अगर इस चैनल पे आए हो तो नीचे कमेंट करके बताना आपको जॉब पसंद है या affiliate marketing. एंड गाइस जब मैंने स्टार्ट किया था यही मेरी सोच थी, मुझे जॉब नहीं करना था। एंड मैं रिस्पेक्ट करता हूँ लोगों की जो जॉब करते हैं, because वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। जिनको पसंद है जॉब करना वो करें, लेकिन जिनको नहीं पसंद उनके लिए कई और तरीके हैं। For example affiliate marketing. अब affiliate marketing में आप लोग सोच रहे हो कैसे कैरियर बनाएं, तो गाइस इसके बारे में मैं ऑलरेडी कई वीडियोस ला चुका हूं और आगे भी लाऊंगा कि affiliate marketing में काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैरियर है, आप लॉन्ग टर्म अर्निंग कर सकते हो, because मैं 2019 से अभी तक अर्निंग कर रहा हूं एंड होपफुली आगे भी कभी भी मुझे किसी और तरीके की जरूरत नहीं पड़ेगी जब से मैंने affiliate marketing स्टार्ट किया, because इसका स्कोप इतना ज़्यादा है कि ये स्कोप बढ़ेगा ही, घटने वाला नहीं है। सो गाइस अगर आप लोग step by step affiliate marketing सीखना चाहते हो तो मेरी ट्रेनिंग भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसका नाम है Affiliate Master 2.0। इस पर आपको अभी डिस्काउंट भी मिलेगा ज्वाइन करोगे तो, और 3.0 जो दोनों अलग अलग वर्जन है, जो अपडेट वर्जन है वो है 3.0, जिसमें आपको मेरा सपोर्ट भी मिलेगा आपको पहली सेल तक। तो जो भी आप ज्वाइन करना चाहते हो कर सकते हो, मुझे व्हाट्सएप करके या फिर मुझे DM करके इंस्टाग्राम पे। एंड then guys जब आपने Start में मन बना लिया कि आपको करना क्या है, या तो आप जॉब कर सकते हो, जॉब के आपने अच्छे जो रीजन है वो सुन लिए, बेकार रीजन है वो सुन लिए, कौन से आप प्रो क्या है वो भी सुन लिए, एंड then आपने डिसाइड कर लिया, ये वीडियो देख के मन बना लिया क्या करना है। तो अगर आपने affiliate marketing चूज किया तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना और बताना कि क्यों आपने affiliate marketing चूज किया। और अगर आपने जॉब चूज किया तो वो भी लिखना। मैं रिस्पेक्ट करता हूं आप लोगों के डिसीजन की, होपफुली आप भी रिस्पेक्ट करोगे मेरे इस कंटेंट की। तो लाइक जरूर करते रहना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। मेरा नाम है यश पांडे। होपफुली ये वीडियो अच्छा लगा होगा। एंड जॉब काफ़ी लोग ऑलरेडी कर रहे हैं और काफ़ी लोगों के एक्सपीरियंसेस यही हैं कि वो लास्ट में फ्रस्ट्रेट होते हैं या फिर उन्हें जॉब से निकालने का कभी भी डर रहता है, जो डर आपको affiliate marketing में नहीं रहता है। सो गाइस होपफुली ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thanks for watching this video guys, thank you, peace out.